तारीख याद है ना? 22 जनवरी। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम पधारेंगे अयोध्या में। वृहद तौर पर कार्यक्रम की तैयारी की गई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी Ram Mandir का जब ये उद्घाटन होगा तो उस कार्यक्रम में शरीक होने के लिए पहुंच रहे हैं। पूरे देश में, न सिर्फ पूरे देश में बल्कि राम को मानने वाले, राम के मार्गों पर चलने वाले तमाम लोग इस राम जन्मभूमि के पावन अवसर पर सब कोई खुशी खुशी हैं। एक उत्साह और भक्ति का माहौल पूरे हिंदुस्तान में चल रहा है। लेकिन क्या आपको खबर है कि जिस राम का नाम हम पहले लेते हैं उससे पहले मां सीता का भी नाम लिया जाता है, मां जानकी का भी नाम लिया जाता है। हम तो सब कोई कहते हैं सीता के राम। क्या सिया के बिना राम का अस्तित्व है या राम का सिया के बिना अस्तित्व है? कतई संभव नहीं है ये चीज़। अब देखिए, <clears throat> अयोध्या में इतने वृहद तौर पर कार्यक्रम की तैयारी हो रही है, लेकिन कभी आप एक नज़र फेर लीजिए माँ जानकी की जन्मस्थली को लेकर, जनकपुर, जनकपुर को लेकर, क्या आपको लगेगा कि हम जिस स्तर पर राम जन्मभूमि यानी कि अयोध्या के लिए कार्यक्रम की तैयारी कर रहे हैं, उत्साह से लबरेज हैं, भक्ति के रंग में डूबे हुए हैं, क्या उसी रंग में, उसी नज़र से हम माँ जानकी की जन्मस्थली को याद कर रहे हैं? कतई नहीं, मुझे नहीं लगता। मैं इस कुछ दिन पहले ही जनकपुर गया हुआ था, वहाँ देखा मैंने, भक्ति का रंग है, एक उमंग है, और कण कण में, जनकपुर के हर कण में माँ जानकी के साथ साथ मर्यादा पुरुषोत्तम राम की चर्चा है। हर जुबां पर भगवान श्री राम बैठे हुए हैं। हर रंग में, हर रूप में सिर्फ राम की भक्ति है। जन्मस्थली भरे ही मां सीता की है, मां जानकी की है, लेकिन वहाँ हर एक लोग जानते हैं कि राम के बिना तो सीता का अस्तित्व नहीं, यहाँ भी सीता के बिना कोई राम का अस्तित्व नहीं। लेकिन जिस राम को हम पूज रहे हैं, क्या उन्हें यह आभास होगा कि उन कि उनकी अर्धांगिनी यानी कि माँ जानकी, जहाँ उनका बचपन बीता, यानी कि उनकी जन्मस्थली जनकपुर में, क्या उसके लिए कोई तैयारी की गई है?
या फिर यूं ही नज़र फेर लिया गया है? अब जानकी के महल को जाके देखिए। हाँ ठीक है, उसके लिए कहानियाँ कई है। आ, तमाम लोग कहते हैं कि राजस्थान के एक महारानी ने उस महल को बनाया था, लेकिन अस्तित्व तो हमारा वही है। वो तो मेरे लिए माँ जानकी की जन्मस्थली है। कभी आप नज़र दौड़ाइए कि जिस स्तर पर पूरे विश्व में, ना सिर्फ भारत में, आ, पूरे विश्व में रामलला के लिए तैयारी की गई है, क्या जानकी के लिए वो रंग है? क्या जानकी के लिए, माता जानकी के लिए वो भक्ति का रंग है? और अगर है तो वो महल, वो जनकपुर आज बदहाल क्यों? क्या फंड है नहीं सरकार के पास, केंद्र सरकार के पास, या फिर फंड देने की योजना नहीं है? ठीक है कि पड़ोसी देश में है, नेपाल में है वो, लेकिन चूँकि मधेश का इलाका है तो वहाँ अधिकांश लोग, पूजने वाले जो अधिकांश लोग होते हैं वो हिंदुस्तान के लोग ही होते हैं। आप छोड़ दीजिए ना भारत नेपाल कुछ भी, आप एक भक्ति के रंग में वहाँ थोड़ा सा तो विकास किया ही जा सकता है माँ जानकी के लिए, माँ जानकी की जन्मस्थली के लिए। एक रूप में आइए, एक नज़र उस पर भी फेर फेर दीजिए, जिस भी स्तर पर फेरिए, लेकिन फेरिए ज़रूर, क्योंकि वहाँ माँ जानकी बैठती है। <clears throat> हर साल रामनवमी के मौके पर, राम विवाह के मौके पर अयोध्या से बाराती तो चले जाते हैं, लेकिन बारात के दौरान वहाँ पे तैयारी ज़रूर बृहद तौर पर होती है जनकपुर में। लेकिन <clears throat> उस कार्यक्रम के समापन के बाद, राम सीता ब्याह के समापन के बाद जनकपुर फिर उसी रंग में लौट जाता है, एक बदहाली के रंग में, जहाँ वहाँ के महल आज भी खंडहर होते जा रहे हैं। हंड्रेड परसेंट अगर आप अयोध्या के लिए तैयार हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट तैयार जनकपुर के लिए भी रहना है, माँ जानकी की जन्मस्थली के लिए भी रहना है। क्योंकि रिया, मैं फिर से आपको एक चीज़ दोहरा रहा हूँ, राम के बिना सीता नहीं, सीता के बिना राम नहीं। राम का अस्तित्व सीता से जुड़ा है, सीता का अस्तित्व मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम से जुड़ा हुआ है। तो आइए ना, जहाँ रामलला के लिए इतनी तैयारी हो रही है, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के लिए हम इतने उत्साह के रंग में, भक्ति के रंग में डूबे हुए हैं, तो एक नज़र वहाँ भी फेर लीजिए माँ जानकी के स्थली के लिए, माँ जानकी के जन्मस्थली के लिए। थोड़ा सा विकास उस ओर भी हुआ जाए। आप मैत्री देश के रूप में नेपाल से भी आ, मदद मांग सकते हैं, एक कदम आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये आस्था में अस्तित्व का सवाल है। माँ जानकी के साथ मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का सवाल है। फिलहाल अगर मेरी किसी भी बात से आपको क्षति पहुंची हो आ, तो मुझे माफ़ कर दें, लेकिन माँ जानकी के लिए मुझे इतना बोलना मेरे जहन में सही आया या गलत आया मैं उसका जवाब मैं खुद जानता हूँ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।